इसके विद्यार्थियों जिक्के भाई B.S. चंदेश यूटूब चैनल पर आपका अर्दिक स्वागत और विद्यार्थियों आज के कलास में बात करेंगे राजस्तान के दुर्गु में हम आज बात करेंगे अचलगड दुरगु और अचलगड दुरग का इंस्तित है सीरो अचलगड़ दुरग अचलगड़ दुरग के अगर बात करें आप से इस्तान पुछा जाए तो सीरो ही है इसके स्रेनी पुछा जाए तो कौन सा है गीरी दुरग है कैसा है गीरी दुरग है अचलगड़ दुरग ही इस्तान सीरो ही इसके स्रेनी पुछे तो गीरी गीरी दुरग की स्रेनी में आता है इसका उपनाम एक यह मत्मुन नाम है आरबुदे पर्देश क्या कहते हैं से आरबुद पर्देश या आरबुदे दुरग के नाम से जाना जाता है आरबुदे दुरग के नाम से जाना जाएगा किसके नाम से जाना जाएगा आरबुद दुरग के नाम से जाना जाएगा द्यान देना विद्यारतियों अचलगर दुरग इस्तान शिरोई स्रेन गिरी दुरग उपनाम आरबुद दुरग अब इस दुरग का निर्मान किसने करवाया था ऐसा माना जाता है कि प्रारंबिक निर्मान परमार सास को ने करवाया था फिर इस दुरग को वर्तमान सवरूपे परदान करने वाला था महरना कुमबा कुन था महरना कुमबा ने 1492 में इसे वर्तमान सवरूप परदान किया था मारणा कुम्बा को राजस्तानी इस्तापत एकला का क्या का जाता है जनक के नाम से भी जाना जाता है तो राजस्तानी इस्तापत एकला का जनक कौन होता है मारणा कुम्बा को मना जाता है ऐसी मन्यता है कि मारणा कुम्बा के काल में कलम, कटार और करनी को कभी भी विसराम नहीं मिलाता, कलम यानि लिखने वाली, यानि सरवादे के साहिते का सरजन किसके काल में हुआ है, मारना कुम्बा के काल में हुआ है, सरवादे के युदे, कटार होती है ना कटार, तो सरवादे के युदे भी किसके काल में है, मारना करनी करनी आप जानते ही हो जो कारीगर कामी लेता है ना सुनाई में ठीक है तो बहवन निर्मान खूब सारे करवाई तो करनी कहां से रुकेगी तो इसलिए ऐसी माननेता है किसकी मारना कॉमबाद प्रारम भई निर्मान निर्मान प्रारम प्रारम करवाया था किसने परमार सासकुने निर्मान कारिये प्रारम भई करवाया था अब बात करेंगे विद्यारतियों वर्तमान सवरूप या पूर्ण निर्मान वर्तमाने सवरूप वर्तमान सवरूप किसने परदान किया माहाराना कुम्भा ने माहना कुम्बा ने वर्तमान सवरूप परदान किया कब किया 1452 अब अगला अगर अपन बात करना चाहिए कि माहना कुम्बा को इस्तापति यानि राजस्तान की इस्तापति कला का जनक तो कोने विद्यारतियों माहरना कुम्बा को इस्तापति कला का जनक माना जाता है कुम्बा के बारे में अपनल का जनकी इस बारे में